उत्तर भारत में ठंड ने अब दस्तक दे दी है। दिल्ली एनसीआर सहित आसपास के कई इलाकों में तापमान में गिरावट आने से मौसम काफी ज्यादा ठंडा हो गया है। वैसे सर्दियों का मौसम आमतौर पर तो किसी हर किसी को पसंद है, लेकिन सर्दियों के मौसम में कुछ बीमारियां बढ़ जाती हैं। सर्दी के मौसम की शुरुआत में सर्दी खांसी की समस्या ज्यादा परेशान करती है। इसके अलावा हाई ब्लड प्रेशर और जोड़ों के दर्द की समस्या भी बढ़ती जा रही है। ऐसे में अस्थमा और डिप्रेशन की बीमारी भी अब सर्दियों में ज्यादा लोगों को परेशान करती हैं। तो इसीलिए ईएनटी स्पेशलिस्ट डॉक्टर बृजपाल त्यागी से जानिए कैसे इन बीमारियों से बचा जा सकता है।
ये मौसम चेंज होने की वजह से जो हमारा पॉल्यूशन लेवल है वो क्योंकि बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, ठंडे वातावरण में वो हाइट अटेन नहीं कर पाता है तो पॉल्यूशन एक लेवल पे आके इकट्ठा होता रहता है और जो बहुत नीचा लेवल होता है उसमें जो हमें मेन बात है कि जितने भी वायरस हैं उनके इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ जाते हैं क्योंकि वो स्टेगनेंट हो जाते हैं उस पॉल्यूशन एयर में और फिर वो इन्फेक्शन पैदा करते हैं। सेम प्रिडिक्शन जो अभी कोविड है उसके बारे में की जा रही है कि अगर अब कोविड होता है तो उसकी तादाद बहुत ज़्यादा होगी क्योंकि वो ऊपर नहीं उठ पाएगा, हवा में इतना इतना तेज़ी से नहीं फैल पाएगा, वो स्टेगनेंट हो जाएगा। तो ये जैसे जैसे हमारा कोल्ड बढ़ता है तो स्टैग्नेशन बढ़ जाता है एनवायरनमेंट में, तो उसकी वजह से ये सारी बीमारियाँ हो जाती हैं। जब मौसम चेंज होता है तो उसकी वजह से सर्दी, जुकाम, खांसी और जो हमारे अस्थमा वाले पेशेंट हैं उनको ज़्यादा परेशानी बढ़ जाती है। अगर इसमें कोई एक्सरसाइज वगैरह करता है ज़्यादा बाहर तो उसको हार्ट की परेशानी हो सकती है, उसको सांस की परेशानी हो सकती है। हार्ट की परेशानी इसलिए होगी क्योंकि अब ठंड है तो हमारे शरीर में खून का दौर कम हो जाएगा और उसके साथ साथ क्योंकि पॉल्यूशन है तो वो हमारा ऑक्सीजन लेवल कम करेगा। तो खून का दौर भी ऑक्सीजन लेवल कम कर रहा है और पॉल्यूशन भी ऑक्सीजन लेवल कम कर रहा है, तो उससे हार्ट अटैक होने का ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है, उससे ब्रेन अटैक होने का ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है, उससे एलर्जी होती है नाक वाली, साइनस वाली और जो सांस का रास्ता है आ, उसकी एलर्जी होती है, इसको हम बोलते हैं राइनो ब्रोंकाइटिस। जो एलर्जी वाले पेशेंट हैं, जो हार्ट वाले पेशेंट हैं या जिनको पहले कभी ब्रेन अटैक हुआ है जिसको हम सीवीए बोलते हैं, या ऐसे पेशेंट हैं जो बहुत ज़्यादा वीक हैं, एज उनकी ज़्यादा है, तो ऐसे लोगों को इस मौसम में सावधान रहना चाहिए, उसकी वजह से परेशानी उनकी बढ़ जाती है।